Hello friends, welcome to my channel. और आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत मज़े में होंगे। जैसा कि आज लॉकडाउन का पीरियड जो है वो और आगे तक बढ़ा दिया गया है, तो आपसे मैं यही कहूँगी अपने घरों में रहिए और सुरक्षित रहिए और अपने गार्डन को और अपने प्लांट्स को बहुत टाइम दीजिए। इनके साथ आप अपना टाइम अच्छे से बिता सकते हैं। तो आपके पास जो और मैंने बताया था कि कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जिनकी आप कटिंग लगा के दूसरे प्लांट भी बना सकते हैं, तो आप ये चीज़ कर सकते हैं। और इसी चीज़ के लिए मैं आज का जो वीडियो बना रही हूँ, इसमें मैं आपको एक बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, उस प्लांट की कटिंग कैसे लगाई जाएगी और उसकी केयर कैसे करी जाए, इसके बारे में मेरा वीडियो है। तो ये जो प्लांट है इसका नाम है बेबी सनरोज़ प्लांट। ये आपका आप देख रहे हैं हैंगिंग बास्केट के लिए भी बहुत अच्छा प्लांट है। ये आउटडोर के लिए ही होता है, इंडोर प्लांट नहीं है ये। इसको सन की ज़रूरत होती है और जब इसके ऊपर धूप पड़ती है तभी इसके फ्लावर खिलते हैं। और ये देखिए इसकी लीव्स जो होती हैं थोड़ी सी आप देख पा रहे हैं शाइनी है और मोटी होती हैं। नॉर्मल जो हमारा प्लांट होता है कोई भी, उससे काफ़ी ज़्यादा मोटी होती हैं और देखने में बहुत शाइन होती है। इनके अंदर वाटर जो है वो अंदर होता है, इस वजह से ये ऐसी मोटी दिखती हैं और इसीलिए सेकुलेंट जो फैमिली है उसका ये प्लांट है। वैसे तो सेकुलेंट जो प्लांट होते हैं उनको पानी बहुत कम देना होता है, पर अब जो ये गर्मियों का टाइम आ रहा है और इसमें इसका जो मैं बेबी सनरोज़ प्लांट की बात कर रही हूँ, इसका पानी आप ये देखेंगे डेली ही सूख जाता है। तो आप इसको थोड़ा-थोड़ा पानी करके डेली दे सकते हैं, क्योंकि जिस भी प्लांट के ऊपर फ्लावर्स आते हैं उसको पानी की वैसे भी थोड़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो ये सेकुलेंट फैमिली का होने के बावजूद भी इसको आप डेली वाटरिंग कर सकते हैं, पर ओवर वाटरिंग इसको भी नहीं करानी है, इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। और अगर आप इसे धूप में रखते हैं तो वो ज़्यादा अच्छा है। इसके ऊपर अगर धूप पड़ेगी तो ये देखिए जिस तरीके से आप देख रहे हैं इस पर फ्लावर आए हुए हैं और ये कुछ और आने वाले हैं, इस टाइप से इस पर फ्लावर बहुत अच्छे से खिलते हैं। तो ये धूप में रखना इसके लिए ज़्यादा अच्छा होता है। ये प्लांट मैंने छत पे रखा हुआ है और इसमें भी देखिए फ्लावर आए हुए हैं और ये सब मैंने जो है कटिंग से ही लगाए हैं। तो इसकी जो है कटिंग बहुत अच्छे से चल जाती है और ज़्यादा कुछ उसके लिए एफर्ट नहीं करने होते हैं। आप एक छोटे सी ला के कटिंग कहीं से लगा सकते हैं अगर, तो उससे बहुत सारे और बना सकते हैं और ये जल्दी ही ग्रोथ ले लेती है। गर्मियों में जो इसका टाइम है वो अच्छा बढ़ने के लिए सही है। ये हैंगिंग बास्केट के लिए भी बहुत खूबसूरत प्लांट है और अगर आप चाहें किसी गमले पे अगर आप लगा देते हैं और ये नीचे की तरफ फैल के और उस गमले को भी कवर कर लेती है। अगर कोई पोर्शन आपको ऐसा दीवार या कोई चीज़ कवर करनी है तो उसके लिए भी आप इसे लगा सकते हैं, क्योंकि ये नीचे की तरफ फैलती है। तो आप इससे हैंगिंग बास्केट तैयार करके अगर लगाएं तो वो भी बहुत खूबसूरत लगेगी। और इसकी केयर जो है वही सिंपल है कि बस पानी आपको थोड़ा ध्यान से देना है, धूप में इसको रखना है। अगर आपको लगता है कि इसके ऊपर कोई पेस्ट वगैरह है तो आप नीम ऑयल यूज़ कर सकते हैं। बाकी कच्चे दूध का जो बनाया जाता है लिक्विड, वो भी आप इसके ऊपर स्प्रे कर सकते हैं। मैंने वही किया हुआ है, उसी के ये वाइट वाइट जो आपको स्पॉट दिख रहे हैं ये वही हैं।
ये प्लांट जो है गर्मियों में ज़्यादा फ्लावरिंग करता है, सर्दियों में इसमें फ्लावर्स नहीं आते हैं। तो ये देखिए, ये जो मेरा प्लांट है इसकी आज हम कटिंग करेंगे और इसकी ही कटिंग जो है वो दूसरे पॉट के अंदर लगा के मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आप इसकी बहुत आसानी से कटिंग लगा सकते हैं। ये मेरा काफ़ी बढ़ चुका है और सिर्फ एक कटिंग से इसको लगाया गया था और इसने अभी काफ़ी ग्रोथ ले ली है। तो अब मैं इसको थोड़ा सा कट करके अगर दूसरे में लगाऊंगी तो उससे कोई डर वाली बात नहीं है, क्योंकि इसको अगर जितना आप कट करेंगे उतनी ही ये और ग्रोथ लेता है। तो जैसे भी आपको पता ही है कि किसी भी प्लांट की अगर कटिंग करी जाती है तो उसकी ब्रांचेस और ज़्यादा आती हैं। तो जहाँ जहाँ से इसकी भी हम कटिंग करेंगे वहाँ से इसकी ब्रांचेस और बढ़ जाएंगी। तो इसलिए कोई डरने की बात नहीं है। आपके पास कोई भी अगर ऐसा प्लांट है तो आप उससे और बहुत सारे बना सकते हैं। इस टाइम को आप यूटिलाइज़ कर सकते हैं। मैंने ये इसमें सिर्फ एक कटिंग सिंगल लगाई थी और वही आज बढ़ के इतना सारा कवर कर चुकी है। तो ये देखिए, आप देख पा रहे हैं कि ये सिर्फ सिंगल एक कटिंग लगी हुई है और ये बहुत बढ़ चुकी है। तो अब इसकी अगर मैं कटिंग्स और कहीं लगाऊंगी तो मेरे और भी जो पौधे हैं वो तैयार हो जाएंगे और फिर उनसे हम और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। तो देखिए, इसके लिए क्या करना है, आपको सिंपल मैं ये दिखा रही हूँ। इसकी कोई भी आप एक ब्रांच जो कि आप कट करना चाहते हैं वो आपको लेनी है और ब्रांच अगर जिसमें फ्लावर आ रहे हैं, आपकी ग्रोइंग वाली टिप है, वो आप लें तो और ज़्यादा अच्छा रहता है। तो ये देखिए, मैं इसे यहाँ से कट करूँगी। ये देखिए, इसको यहाँ से कट कर लेते हैं क्योंकि इसमें फ्लावर आ रहे हैं और जो नई ब्रांच होती है वो ज़्यादा जल्दी लग जाती है। तो इस तरीके से मैं बाकी की जो और कटिंग्स हैं उनको भी कट कर लेती हूँ। तो इसमें देखिए, ये यहाँ से मैंने दिखाया आपको कट कर लिया है और ये यहाँ कट मारूंगी तो उसके बाद ये दूसरी तरफ से और बढ़ना शुरू हो जाएगा। इसमें एक की जगह दो दो तीन तीन ब्रांचेस निकल आएंगी, तो ये फिर से घना हो जाएगा। तो इस तरीके से हम इसकी सारी कटिंग्स काट के रख लेते हैं। ये देखिए, यहाँ से इसको कट कर लूँगी। इस तरीके से मैं इसकी चार पांच कटिंग जो है वो ले लेती हूँ क्योंकि ये बढ़ चुका है और ये फिर वापस बढ़ी जाना है, तो कोई ऐसी डर वाली इसमें बात नहीं है। तो इसको आप कट करके और रख लीजिए। जब भी हम किसी पौधे की कटिंग लगाते हैं तो उसको ये चीज़ याद रखिएगा कि स्टार्टिंग में छाया में आपको रखना है एक दो दिन। और ये देखिए, इसके नीचे के जो पत्ते हैं वो हटा देने हैं। कोई भी प्लांट अगर आप कटिंग से लगाते हैं तो उसके नीचे के लीव्स हटा दीजिए। और ये देखिए, इसको इस तरीके से ज़मीन में आसानी से आपको मिट्टी में थोड़ा सा दबा देना है, ज़्यादा पुश नहीं करना, थोड़ा पुश करके आप दबा दीजिए। इसी तरीके से मैं ये सारे लगा लेती हूँ। सबकी ये जो पत्तियाँ हैं ये नीचे की हटाने के बाद और इस पोर्शन को हम मिट्टी के अंदर दबा देंगे। ये बहुत जल्दी अपनी रूट्स जो है वो डेवलप कर लेता है। बस स्टार्टिंग में मैं इसे जो है थोड़े दिन छाया में रखूँगी, उसके बाद इसे धूप में रखेंगे क्योंकि कटिंग्स हैं तो जब तक इनके रूट्स डेवलप नहीं होते इनको थोड़ा सा हमें केयर करना होगा। और कटिंग सारी लगाने के बाद इसको शावरिंग करा दीजिए। शावरिंग करा के आप इसे छाया में रखिए और जब ये थोड़े से रूट्स आ जाएं उसके बाद आप इसे धूप में रख सकते हैं। ये धूप वाला ही पौधा है, आप जितना इसे धूप में रखेंगे उतने ही इसके फ्लावर्स आएंगे। तो अगर आपको आज का मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा और कोई कमेंट हो तो ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।